Hello my dear friends, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो ये जो आज का हमारा वीडियो है ये एक Testicular pain के ऊपर है। बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझसे कमेंट करके बोला कि Testicular pain के ऊपर एक फुल वीडियो होना चाहिए, तो ये वीडियो Testicular pain के ऊपर है स्पेशली। मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि ये जो वीडियो है ये अभी तक जितनी भी वीडियो चैनल पे हैं, ठीक है, उन सबसे रिलेटेड है कहीं ना कहीं। तो मैं इस वीडियो में संग बताते बताते सब जो भी वीडियोस आपको रिकमेंड कर रही हूँ वो भी आप एक बार देखिएगा तो आपको बहुत सारी हेल्प मिलेगी उन व्यूअर्स को जो इस प्रॉब्लम से गो थ्रू कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Testicular pain, सबसे पहले ये बता देती हूँ क्या होता है। testes में पेन होता है, ठीक है, testes में दर्द होता है। इसके लिए सबसे ज़्यादा जो प्रोन लोग होते हैं वो वो लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनत वाला काम करते हैं या जो ज़्यादा वर्कआउट करते हैं, जो फिजिकल एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा करते हैं, उन लोगों को ये प्रॉब्लम होने की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि एक्सरसाइज करते वक्त नसों में तनाव, खिंचाव होता है, जिसकी वजह से testis में पेन हो सकता है। अब इसके कारण कई सारे हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है कि ये किसी भी वजह से हो सकता है, किसी sexually transmitted infections like gonorrhoea, syphilis, इन सब की वजह से भी हो सकता है। हो सकता है torsion की वजह से हो रहा हो, यानी कि जो testicular torsion यानी कि अंडकोश में गांठ वाली जो बात होती है उसकी वजह से भी हो सकता है। कोई इन्फ्लेमेशन, कोई जलन, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई वायरल इन्फेक्शन, किसी भी कारण से हो सकता है। तो इस वीडियो में आज हम उन्हीं कारणों को और उन्हें कैसे ठीक करना है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए तो देखिए कभी-कभी ये Testicular pain को referred pain भी कहा जाता है। Referred pain मतलब कि पेन डायरेक्ट testes में नहीं हो रहा है, बल्कि वो कहीं से होते हुए आ रहा है। सपोज अगर वो stomach से testes में जा रहा है या groin एरिया से testes में जा रहा है तो उसको कहेंगे referred pain, ठीक है। अब देखिए ये acute भी हो सकता है और chronic भी हो सकता है। Acute मतलब कि कुछ दिन तक रहेगा, दवा खाएंगे ठीक हो जाएगा। Chronic मतलब सिचुएशन दिन प्रतिदिन खराब होती जाएगी और लंबे समय तक पेन बना रहेगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कहा जा सकता कि Testicular pain ठीक ही हो जाएगा, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, डिपेंड अपॉन कंडीशन और ट्रीटमेंट के ऊपर, ठीक है। तो अब देखिए इसमें जो कॉजेज़ हैं, जो किन किन कारणों से, तो कोई injury, कोई trauma. Injury मतलब कैसी injury हो सकता है, जिम में वर्कआउट के दौरान हो सकता है, किसी ट्रॉमेटिक एक्सीडेंट के दौरान testes में कोई चोट लगी है उसकी वजह से वो पेन कर रहा है, ठीक है। फिर क्या हो सकता है, ऑर्काइटिस। ऑर्काइटिस एक testes में या फिर दोनों testes में किन्हीं बैक्टीरिया का या किन्हीं वायरल का इन्फेक्शन, ठीक है। देखिए बच्चों में क्या होता है, जो चाइल्ड्स में क्या होता है, जो मम्प्स वायरस होता है उसकी वजह से testes में पेन होता है, यानी उसकी वजह से उन्हें ऑर्काइटिस हो जाता है और ऑर्काइटिस की वजह से एक या दोनों testicles में पेन होता है। अब मम्प वायरस में जैसे ही बच्चों को मम्प वायरस का इन्फेक्शन होता है उसके चार से छः दिन के बाद उनको testicles में स्वेलिंग, रेडनेस या पेन जैसी समस्या उत्पन्न होने लगती है, ठीक है। फिर इंज्वाइनल hernia, देखिए hernia के ऊपर एक अलग से वीडियो मैंने बना के रखा है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करूंगी, आप देखिएगा। इंज्वाइनल hernia में क्या होता है कि आपके मतलब जो पेशेंट होते हैं उनके इंटेस्टाइन का, उनकी आंतों का कुछ हिस्सा stomach के थ्रू, ठीक है, एब्डोमिनल मसल्स क्या कर रही होंगी, उसको बाहर की तरफ ढकेल रही होंगी, ठीक है। जो पेट की मसल्स होंगी वो stomach को, सॉरी इंटेस्टाइन्स को क्या कर रही होंगी, बाहर की तरफ कर रही होंगी, उसको इंज्वाइनल hernia कहते हैं। hernia में पूरा एक वीडियो ही है, आप उसको देखेंगे आपको बातें समझ में आ जाएंगी। फिर एपिडाइडमिटिस, ठीक है, एपिडाइडमिटिस क्या होता है, सबसे पहले बात तो एपिडाइडमिस क्या होता है, ये एक ट्यूब होती है, ठीक है, ये मेल reproductive सिस्टम में ये एक ट्यूब होती है जो क्या करती है, स्पर्म को testicles से स्पर्मेटिक डक्ट में ले जाती है और स्पर्मेटिक डक्ट से सीधे बाहर, ठीक है। इसके ऊपर भी एक अलग सा वीडियो मैंने बनाया है, आप वहाँ देखेंगे तो आपको और भी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। एपिडाइडमिस क्या होता है, वो एक ट्यूब होती है जो मेल में, मेल्स में क्या करती है, स्पर्म को कहाँ ले जाती है, testicles से स्पर्मेटिक डक्ट में ले जाती है और वहाँ से फिर आउट ऑफ द बॉडी. तो उस ट्यूब में इन्फेक्शन हो जाता है तो भी testicles में पेन होता है। फिर अगला क्या है, स्पर्मेटोसील। स्पर्मेटोसील क्या होता है, देखिए एपिडाइडमिस जो ट्यूब होती है उसमें कोई एक ऐसा हिस्सा, एक ऐसी जगह बन जाती है जो लिक्विड से बन भरा हुआ एक स्पेस टाइप का बन जाता है, ठीक है। तो ये जनरली कैंसरस नहीं होते हैं, लेकिन हाँ पेनफुल होते हैं, इसको कहते हैं स्पर्मेटोसील्स। स्पर्मेटोसील्स के बारे में फिर से एक बार बता देती हूँ कि एपिडाइडमिस ट्यूब में कोई जगह, सपोज ये ट्यूब है, ट्यूब में कहीं पर क्या हो जाता है, ऐसे लिक्विड फिल्ड किया हुआ, भरा हुआ एक जगह बन जाती है, मतलब एक लंप टाइप का, एक गांठ टाइप का आप समझ लीजिए, या फिर कोई मांस का गुच्छा टाइप का समझ लीजिए, तो उसकी वजह से भी पेन होता है, ठीक है। फिर hydrocele, इसके ऊपर भी मैंने एक अलग सा वीडियो बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक सारे वीडियोस के दे रही हूँ, आप देख लीजिएगा। hydrocele क्या होता है कि testicles में पानी भर जाना उसको कहते हैं, ठीक है।
उसकी इस hydrocele के ट्रीटमेंट ऑप्शंस, सर्जरी, मेडिसिन सारी चीज़ें डिस्कस की हैं मैंने। फिर वैरिकोसील्स, तो देखिए वैरिकोसील क्या होता है? It is a group of abnormal large veins near testicles. Testicles के आसपास आपको बढ़ी हुई वेन्स अनुभव होंगी, छूने से लगेगा कि कुछ तो बढ़ा हुआ है, कुछ तो है। तो ये जनरली ये पेन ऐसा होता है कि जब आप लंबे समय तक खड़े रहेंगे तो ये वेरिकोसील का पेन ज़्यादा होता है और जब आप लेट जाते हैं तो कम होता है। Testicular torsion, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है। Testicular torsion क्या होता है? मतलब कि अंडकोश की गांठ जिसमें क्या होती है, नसें आपस में उलझ जाती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद kidneystone. Kidneystone क्या करता है, ये referred pain के अंदर में आता है। Kidneystone यूरेटर में स्टोन्स बन जाते हैं और ये स्टोन्स, यूरेटर क्या होती है, यूरेटर वो ट्यूब होती है जो यूरिन को किडनी से ब्लैडर में लेकर जाती है, ठीक है। जो यूरिन बनता है बॉडी में उसको कहाँ ले जाती है, किडनी से ब्लैडर की तरफ। किडनी में जो बनता है यूरिन उसको किडनी से ब्लैडर तक किस ट्यूब के थ्रू जाते हैं, यूरेटर के थ्रू। तो जब यूरेटर में स्टोन आ जाता है तो भी testicles में पेन वाली कंडीशन होती है, ठीक है। फिर इस पे you kidney stones पे भी मैंने एक वीडियो बनाया है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर करूंगी, आप ज़रूर देखिएगा, बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। फिर testicularcancer, तो लंबे समय तक पेन बना हुआ है तो testicular cancers की भी संभावना है। ये जनरली 15 से 35 साल की उम्र के बच्चों में हो जाती है, किन्हीं को भी एज ग्रुप बॉयज़ में हो सकती है, ठीक है। फिर सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है टेन डायरेक्शन न्यूज़ के नाम से, तो प्लीज़ एक बार उस चैनल को भी विजिट कीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक शेयर कर रही हूँ और उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो अब सिम्टम्स की बात करें तो देखिए क्या होगा भाई, पेन तो होगा ही, नौसिया यानी कि उल्टी जैसा लगेगा, वॉमिटिंग हो भी सकती है, स्वेलिंग बनी रहेगी testes में, फीवर बुखार आएगा और यूरिनेशन में प्रॉब्लम होगी, ठीक है, यूरिनेशन में प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के दौरान भी प्रॉब्लम हो सकती हैं। देखिए सिम्टम्स, अब देखिए बीमारी है, इलाज किसके पास जाके कराएंगे, तो इसका इलाज दो लोग कर सकते हैं, या तो यूरोलॉजिस्ट या तो नेफ्रोलॉजिस्ट। यूरिनरी ट्रैक से संबंधित समस्या है इसलिए यूरोलॉजिस्ट, नेफ्रोलॉजिस्ट अगर किडनी की प्रॉब्लम है, स्टोन की वजह से है तो नेफ्रोलॉजिस्ट भी इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिर डायग्नोसिस, अब देखिए डायग्नोसिस के लिए इसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, डॉक्टर्स डायग्नोस कैसे करेंगे, तो डॉक्टर्स का सबसे फिजिकल एग्जामिनेशन का जो तरीका है वो आपसे कहेंगे खड़े रहिए, फिर कुछ देर बाद कहेंगे लेट जाइए, और फिर आपसे पूछेंगे इंटेंसिटी ऑफ पेन, खड़े रहने पे ज़्यादा हो रहा था या लेटने पे, खड़े रहने पे आराम है या लेटने पे आराम है, किस पोजीशन में आराम है, तो ये उनके फिजिकल डायग्नोसिस का एक हिस्सा होता है। फिर एक टेस्ट होता है blood test and urine test, ये डिटेक्ट करेंगे कि कहीं कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस कुछ तो नहीं है जिसकी वजह से पेन कॉज हो रहा है। फिर अगला तरीका है अगर अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड से वो डिटेक्ट होगा कि कैंसर वाली कंडीशन testes में या फिर कहीं नसों में सूजन, गांठ, कुछ कंडीशंस हैं तो testicles का अल्ट्रासाउंड एब्डोमेन रीजन का करा करके चेकअप होगा, ठीक है। फिर ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए बीमारी है तो इलाज तो होगा ही, तो ट्रीटमेंट सबसे पहले दर्द जो है, तो दर्द के लिए क्या हो सकते हैं, पेन रिलीवर्स ले सकते हैं। लो, लोवर सबसे पहले तो आप होम रेमेडीज़ ट्राई करेंगे। होम रेमेडीज़ में क्या करना है, बर्फ़ से सिकाई करनी है, थोड़ा सा वार्म वाटर बाथ लेना है, ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं करनी है, लेटना है, थोड़ा सा आराम करना है, ज़्यादा देर तक चलना फिरना नहीं है, ठीक है। अगर इतनी चीज़ों के बाद भी रिलीफ नहीं हो रहा है तो आपके पास पेन मेडिकेशंस है, पेन रिलीवर्स, दर्द में आराम, एसिटामिनोफेन और non steroidal anti inflammatory drugs में जनरली एस्पिरिन, आइब्यूप्रोफेन और नैप्रोक्सेन, ये कुछ दवाइयाँ हैं जो दर्द को ठीक करने के लिए ली जाती हैं। दर्द हो रहा है तो इसको दे करके इनिशियल लेवल पे दर्द सही होती है। फिर कभी-कभी जो नर्व से जुड़ी समस्याएं होती हैं, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम है, नर्व से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उसके लिए एमिट्रिप्टालिन भी दिया जाता है, ठीक। अब अगर दवाइयाँ नहीं काम कर रही हैं फ्रेंड्स तो सर्जरी एक ऑप्शन बचता है। तो देखिए सर्जरी के लिए टेस्टिकुलर डिटॉर्शन, टेस्टिकुलर डिटॉर्शन जो होता है ये यूज़ किया जाता है testicular torsion के केस में। इसमें जो अंडकोश की गांठ होती है उसको सही की जाती है और testicular torsion एक ऐसी कंडीशन होती है जो इमीडिएट रिक्वायरमेंट होती है इलाज के लिए। अगर इस इलाज में देरी हुई तो, तो क्या करना पड़ सकता है कि testes ख़राब हो जाएंगी, उनको रिमूव करना पड़ता है, ठीक है। तो testicular torsion वाली जो कंडीशन होती है, यानी कि नसें जो आपस में उलझ गई हैं, इसको सीधा करने का काम इमीडिएट इमरजेंसी बेसिस का ये सर्जरी है। फिर hernia रिपेयर सर्जरी, ये सारी सर्जरीज मैंने वीडियोस में भी डिस्कस की है, जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक सारी वीडियोस का दे रही हूँ, आप ध्यान से देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको पता चलेगा। फिर है एपिडाइडेमेक्टॉमी। एपिडाइडेमेक्टॉमी क्या होता है कि जो एपिडाइडेमिस में इन्फेक्शन है उसको रिपेयर किया जाता है, उसको ठीक किया जाता है, ठीक है। फिर next is the shock wave lithotripsy. Shock, shock wave lithotripsy में हाई इंटेंसिटी शॉक वेव्स दे करके, शॉक दे करके थोड़ा सा वेव्स के थ्रू शॉक दिया जाता है और जो स्टोन्स हैं यूरेटर में उनको छोटे-छोटे ब्रेक करके बॉडी से एक्सपेल करने यानी निकालने की कोशिश की जाती है, ठीक है। फिर next is the orchidectomy, this is the last option. इसमें क्या करते हैं, testes को रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है, testes को रिमूव कर दिया जाता है, ये आखिरी ऑप्शन होता है। अगर पेन बहुत लंबे समय तक है, दवा से भी नहीं सही हो रहा है, तो this is the last option.
ऑर्केक्टॉमी, इसमें testis को रिमूव कर देते हैं, ठीक है, ऑर्केक्टॉमी। तो अब देखिए, कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि testicles अगर निकाल दिए हैं तो क्या फर्टाइल फर्टिलिटी है, फर्टाइल हो सकते हैं, फादर बन सकते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ, क्लियर कर देती हूँ कि एक testicles होना भी इज़ सफिशिएंट कि आप फर्टाइल हैं, आप आप फादर हो सकते हैं। It is not a big deal, आराम से हो सकता है कुछ भी। हाँ, लेकिन समय समय पर अगर आपको टेंशन है तो स्पर्म काउंट चेक करा सकते हैं। स्पर्म काउंट चेक कराने से आपको क्वालिटी ऑफ योर स्पर्म पता चलेगी और साथ ही साथ ये पता चलेगा कि क्या अभी फादरिंग फर्टिलिटी कितनी है। तो एक स्पर्म काउंट टेस्ट भी आप अच्छे से करा सकते हैं। और एक टेस्टिकल इज़ नॉर्मल, इससे भी फर्टिलिटी बनी रहती है और हेल्दी लाइफ स्टाइल भी बनी रहती है, नॉट अ बिग डील, ठीक है। अब this is all about testicular pain friends, जो आपने मुझसे बहुत क्वेश्चन किया, मैंने सारी चीज़ों को कंपाइल करके आपको एक बार एक क्लियर लुक देने की कोशिश की है। सारे वीडियोस आप जो भी जिसके भी कंफ्यूजन है, मैं सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर रही हूँ हर एक वीडियो का, आप प्लीज़ वहाँ देखिएगा जहाँ जहाँ मैंने रेफ़र किया है वीडियो बोलने के लिए आपसे कि देखिएगा आप उस वीडियो को, आप वीडियोस देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और एक बात, अगर पेन किसी इन्फेक्शन की वजह से है तो इन्फेक्शन को ठीक करना है, तो इन्फेक्शन ठीक होगा तो पेन अपने आप ठीक हो जाएगा, ठीक है। अगर gonorrhoea है, syphilis है, इतनी सारी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस हैं जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस की है, इनके मेडिसिन्स भी हैं, अगर इनकी वजह से पेन हो रहा है तो पहले उसे ट्रीट करना होगा, ठीक। तो this is all about testicular pain, जो कन्फ्यूजन्स थी आप लोगों के माइंड में, होप जैसा आप बताना चाह रही थी आप तक पहुंचा पाई हूँ अपनी बात को। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.